यह हमारी आज की रचिपी जो बहुत टेस्टी और बहुत ही हेल्थी है तो फ्रेंड आज हम बना रहे हैं एक ऐसी मत्री जिसे हमने बिना मैदा और बίνा सुजी के बनाया है तो नमस्का फ्रेंड्स लेकर चार से पांच गंटे के लिए भीगो दिया थैं, आप चाहें तो चाबल की मत्रा कम कर सकते हैं और इसके बाद में भीगोने के बाद में हम इनको मिक्सी में डालकर ग्राइंड कर लेंगे बहुत अच्छे से हमको ग्राइंड करना है पर कोशिस करनी है कि हमें पानी नह दाल दाला है दाला है मिर्ची पड़र मिर्ची पाउड़र आप ज्यादध CHOLD जीर fantasy पड़नलें कालोंजी इच्चा स्वाइख टा बहुत हमें दाला है 4 तीच्च्पून दाला है तब दिद Soalan Reader जेरा सें हरु बाप लिए इन यहां पडाई है। और इसके बाद में दोस्तों हमें इसमें डालना है आटा जो गेहूं का आटा हमारे घरों में प्रयोग होता है वही आटा हमें इसमें डालना है और हम इसमें आटे को धीरे धीरे डालेंगे इसलिए धीरे धीरे डालेंगे कि हमें इसमें पानी नहीं डालना है हम केवल इसमे परमोन के लिए डालेंगे एक टेबल इस्पून ओईल और इससे डालने से क्या होगा ना कि हमारी जो मट्री है वो एकदम क्रिस्पी बनेगी हम यहाँ पर कसूरी मैथी भी हमने डाली है और इनको डालकर हम इसको अच्छी तरह से नीट करेंगे अच्छी तरह से हम इसको दॉक्टर ने दिया था उन्होंने बोला था कि सुबह उठकर आप मैदे की जगे अगर घर की बनी हुई या आटे का बना हुआ कोई चीज खाएंगे ना तो ज्यादा हेल्दी होता है और हमारी हेल्थ के लिए वो सही रहता है कि रोज-रोज मैदा खाने से गरबड हो जात करने के बाद में इस तरह से हमने इसको त्यार कर लिए देखिया और इसके बाद में हम इसके दो पोर्शन में इसको डिवाइट कर लेंगे दो भाग में डिवाइट कर लेंगे ताकि हमें बेलने में असानी रहे तो यह दिया इस तरह से हमने इसकी लोई दो त्यार कर ली ह तो यहां पर हमारी दोनों लोईयों को हमने तैयार कर लिया है. और अब हम चलते हैं चकले की तरफ. चकले में हमें सबसे पहले चकले को ग्रीज करना है थोढ़ा सा इस तरह से और इसके बाद में हम इसको बेल लेंगे. पर इस तरह से हमने इन्हें लंबाई में काटा है हमारी मठ्री तल रही है तलने के बाद में ये देखिए कितनी अच्छे से कलर आया है और कितनी बढ़िया हमारी तल गई है धीमी आज़ पर हमें इनको तलना है तेज आज़ करेंगे तुर जल जाएगी क्रिस्पी नहीं हो पाएगी यह देखी आप देख सकते हैं कित्ती अच्छी सी बनी है यह बहुत अच्छा सा स्नैक्स होता है क्योंकि बहुत हेल्दी होता है आप इसको सॉस के साथ भी खा सकते हैं चटनी के साथ भी चाय के साथ भी खा सकते हैं तो दोस्तों आप इस कीजिए शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा थेंक यू